जय हिंद दोस्तों, हमारे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि जैसे ही AC का compressor on होता है MCB trip Ho Jaati Hai. तो क्या ऐसी कंडीशन में ये मान लिया जाए कि कंप्रेसर ख़राब हो गया है? अगर आप भी ऐसी ही समस्याओं को फेस कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। कंप्रेसर को direct start karke kaise check किया जाता है वो भी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। जब AC on करते हैं और कंप्रेसर चालू होते ही MCB trip ker rha hai तो आपको किन किन पॉइंटों को चेक करना है, हम स्टेप बाय स्टेप समझाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आप एमसीबी चेक कर लीजिए। कभी-कभी एमसीबी भी ख़राब हो जाती है। तो जैसे ही AC on करते हैं एसी तो चालू हो जाता है, लेकिन जैसे ही compressor start होने के लिए लोड लेता है तो MCB trip कर जाती है। अगर एमसीबी ठीक है तो नेक्स्ट स्टेप में कंप्रेसर के टर्मिनल बॉक्स को खोलकर कंप्रेसर के तीनों पॉइंट कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग के थिम्बल को चेक कर लीजिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब कंप्रेसर चलता है तो थोड़ा हीट भी होता है, जिससे टर्मिनल में जो थिम्बल लगे होते हैं वो ढीले हो जाते हैं या जल जाते हैं। ये भी देख लीजिए कि थिम्बल एक दूसरे को टच तो नहीं कर रहे हैं। अगर ऐसा है तो जैसे ही कंप्रेसर में सप्लाई आएगी तो MCB trip हो जाएगी। ऐसा कुछ है तो ठीक कर लीजिए। ये सब सही है तो हम नेक्स्ट स्टेप में कंप्रेसर के तीनों टर्मिनल से उसके थिम्बल बाहर निकालकर कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग टर्मिनल की आपस में मल्टीमीटर की सहायता से कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तीनों पॉइंटों में कंटिन्यूटी बताना चाहिए। अगर किसी भी पॉइंट से कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है तो कंप्रेसर ख़राब हो गया है। लेकिन ये सब सही है तो नेक्स्ट स्टेप में तीनों पॉइंट कॉमन, रनिंग, स्टार्टिंग को एक एक करके कंप्रेसर की बॉडी के साथ कंटिन्यूटी चेक करेंगे। किसी भी पॉइंट में बॉडी के साथ कंटिन्यूटी नहीं बताना चाहिए। अगर किसी भी पॉइंट की बॉडी के साथ कंटिन्यूटी बता रहा है तो इसका मतलब कंप्रेसर अर्थ हो गया, मतलब कंप्रेसर ख़राब हो गया। ये सब सही है तो नेक्स्ट स्टेप में कंप्रेसर को direct start karke check करेंगे। इसके लिए एक दो तीन मीटर का टू कोर का अच्छा वाला केबल होना चाहिए जो कि कंप्रेसर से स्विच बोर्ड तक पहुंच जाए। उसके एक तरफ के दोनों वायरों में अलग-अलग थिम्बल लगा लेंगे। एक थिम्बल को अच्छे से टेपिंग कर देंगे, एक ऐसे ही दूसरे वाले थिम्बल को ओपन रखेंगे। अब जिस थिम्बल में टेपिंग किया है उसको कंप्रेसर के कॉमन वाले पॉइंट में लगा देंगे और जो थिम्बल बिना टेपिंग के है उसको कंप्रेसर के रनिंग वाले टर्मिनल के पॉइंट में लगा देंगे। अब केबल के दूसरे वाले सिरे को सॉकेट पॉइंट में लगा देंगे, लेकिन अभी स्विच ऑफ ही रखना है। अब वापस कंप्रेसर के पास आकर एक अच्छा स्क्रू ड्राइवर ले लेना है। स्क्रू ड्राइवर जिधर हाथ में पकड़ेंगे उधर अच्छे से इंसुलेटेड होना चाहिए। ये सारा काम बहुत ही सावधानी से करना है। अब किसी और से हेल्प लेते हुए उसको सॉकेट वाले स्विच को ऑन करने के लिए बोलेंगे। जैसे ही सॉकेट का स्विच ऑन किया जाएगा तो इधर हमें अपने स्क्रू ड्राइवर को कंप्रेसर में जो बिना टेपिंग वाला रनिंग टर्मिनल है उस थिम्बल को कंप्रेसर के स्टार्टिंग वाले टर्मिनल से स्क्रू ड्राइवर से टच करवाना है और एम्पियर मीटर लगा के रखना है। संभवतः compressor start हो जाएगा, नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा एम्पियर लेगा क्योंकि डायरेक्ट चालू क्योंकि डायरेक्ट चल रहा है, अभी रनिंग कैपेसिटर नहीं लगा है। अगर चालू हो जाता है तो बस आपको जितने एमएफडी का रनिंग कैपेसिटर लगा था उतने ही एमएफडी का नया रनिंग कैपेसिटर रनिंग कैपेसिटर लगा देना है। लेकिन अगर ये सब करने पर भी कंप्रेसर नहीं चालू हो रहा है तो अभी हमें ये नहीं मानना है कि कंप्रेसर ख़राब हो गया है। नेक्स्ट स्टेप में हम स्टार्टिंग और रनिंग दोनों कैपेसिटर की हेल्प से कंप्रेसर को स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। इसके लिए हमारे पास 100 से 120 एमएफडी का एक अच्छा वाला स्टार्टिंग कैपेसिटर होना चाहिए और जितने एमएफडी का रनिंग कैपेसिटर लगा था वैसे ही उतने ही एमएफडी का एक नया रनिंग कैपेसिटर होना चाहिए। अब रनिंग कैपेसिटर के साथ कंप्रेसर की जैसे वायरिंग होती है वैसे ही कर लेंगे। बस जो 220 वोल्ट वाली सप्लाई एयर कंडीशनर के थ्रू आती है उसको हटाकर हम अपने केबल को लगा देंगे। हम पहले जो काम स्क्रू ड्राइवर से कर रहे थे वो सारा काम अब स्टार्टिंग कैपेसिटर से करवाना है। ये सारा प्रोसेस आप बहुत ध्यान से समझिएगा।
जो हमारे पास स्टार्टिंग कैपेसिटर है उसके एक वायर को कंप्रेसर का जो रनिंग वाला टर्मिनल है उसमें लगा देंगे। चाहे हम इधर टर्मिनल में लगा दें या फिर उधर जो रनिंग कैपेसिटर में कंप्रेसर का रनिंग टर्मिनल वाला वायर लगा है वहाँ भी लगा सकते हैं। जहाँ आपको सुविधा है वहाँ पर लगा लीजिए। स्टार्टिंग कैपेसिटर का जो दूसरा वाला वायर है उसको प्लायर से पकड़कर रखकर अब स्विच को ऑन करवाना है। जैसे ही स्विच ऑन होता है तो जो प्लायर से स्टार्टिंग कैपेसिटर का वायर पकड़कर रखा है उसको कंप्रेसर के स्टार्टिंग टर्मिनल वाले पॉइंट में टच करवाना है। टच करवाने का मतलब यह है कि बस छुआ के हटा लेना है, कंटिन्यू टच ही नहीं रखना है। अगर कंप्रेसर ठीक होगा तो अपने नॉर्मल अपने नॉर्मल एम्पियर पर चालू हो जाएगा। अब कंप्रेसर को ऐसे ही 10 से 15 मिनट चालू रखिएगा। बहुत बार ऐसा होता है कंप्रेसर अंदर से जाम हो जाता है, तो जब हम स्टार्टिंग कैपेसिटर से शॉर्ट करवाते हैं तो स्टार्ट हो जाता है और फ्री भी हो जाता है। लेकिन ये सब करने के बाद भी कंप्रेसर नहीं चालू हो रहा है तो आप बिल्कुल श्योर हो जाइए कि कंप्रेसर हाई एम्पियर होकर ख़राब हो गया है। अगर चल जाता है तो 10 से 15 मिनट चलाकर बंद कर दीजिए, फिर पहले जैसे वायरिंग थी वैसे ही नया रनिंग कैपेसिटर लगाकर न वायरिंग कर दीजिए। अपना स्टार्टिंग कैपेसिटर हटा लीजिए। वायरिंग ठीक से करने के बाद AC चालू करिएगा। 70 से 80 परसेंट चांस है अब कंप्रेसर बिना स्टार्टिंग कैपेसिटर के भी चल जाएगा। फिर भी 20 से 30 परसेंट चांस है अगर कंप्रेसर नहीं चल रहा है तो अब इस कंप्रेसर में स्टार्टिंग कैपेसिटर लगाना ही पड़ेगा। इसके लिए हमें बॉक्स टाइप पोटेंशियल रिले की ज़रूरत पड़ेगी। पोटेंशियल रिले के साथ कैसे रनिंग और स्टार्टिंग कैपेसिटर का कनेक्शन किया जाता है उसका अलग से वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा। अगर आपका कंप्रेसर 10-15 मिनट चलकर बंद हो रहा है तो उसके लिए आई बटन या नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर वीडियो देख लीजिए, हमने लिंक दे दिया है। आपका कोई प्रश्न या सुझाव है तो वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।